नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे की एजवेंट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, एजवेंट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और एजवेंट टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक् और यह भी डिसकस करेंगे की एजवेंट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, एजवेंट एक ब्रैंड नेम है, एजवेंट टैबलेट के अंदर सौर्ट कंपोजिशन एज़ित्रोमाइसिन होता है, एजवेंट टैबलेट 250 Mg वपान 100 Mg की एजवेंट टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फैफरो में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, टाइफाइड होने पर, दातों या मसूरों मे इन्फेक्शन होने पर जोडों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर एजिवेंट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा सकता है इसलिए बुखार होने पर भी dr. azevent टेबलेट को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैav जिनमें आपका dr. azevent टेबलेट को लेने की सला दे सकता है Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में EZEVENT tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में EZEVENT tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी होना, भूप कम लगना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर खुजडी होना, मोह का स्वार खराब होना, पेट में दर्ध होना, सिरदर्ध होना और दस्थ होना आदी side effects EZEVENT tablet की वजह से हो सकते हैं कुछ व्यक्तियों में EZEVENT tablet की वजह से liver damage भी हो सकता है, इसलिए यदि किसी व्यक्ति को EZEVENT tablet को लेते समय तवचा या आखों का पीला पढ़ना, पेरों में सूजन होना और पेट में दर्ध होना आदी लक्षन होते हैं, तो ऐसी स्थिती में तुरंत ही डॉक्टर से प खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तौर पर बारह साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर EZEVENT 250 mg tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, या EZEVENT 500 mg tablet को दिन में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं, EZEVENT tablet को डॉक्तर तीन द दिन से लेकर 5 दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं, EZEVENT tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको EZEVENT tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, अब हम डिसकस करेंगे की EZEVENT tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, EZEVENT tablet को केवल उतने समय के लिए ही ल और एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी, और EZEVENT tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है, इसलिए EZEVENT tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए, जितने सम आ दी है, EZEVENT tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या flu होने पर प्रभावी नहीं होती है, अगर किसी व्यक्ति को लिवर की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर की बीमारी से पीडिक व्यक्तियों के लिए EZEVENT tablet को लेना recommended नहीं होता है, वैसे EZEVENT tablet pregnant महिलाओं को कोई नुक्सान नहीं पहुचाती है, लेकिन केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही डॉक्तर pregnant महिलाओं को EZEVENT tablet को लेने की सलाह देते हैं, स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए EZEVENT tablet का सेवन करना recommended नहीं है, इसलि वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका EZEVENT tablet से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.